Welcome everyone. SQL lecture series के lecture 49 में आज हम बात करेंगे सब-क्वेरी OPERATORS में ऑल और any OPERATORS के बारे में। एग्जिस्ट और नॉट एग्जिस्ट के बारे में हम कोरिलेटेड क्वेरी में पढ़ेंगे, ठीक है। अब कोरिलेटेड क्वेरी में उन्हें इसलिए पढ़ेंगे क्योंकि अगर मैं उन्हें अभी एक्सप्लेन करने लगूं तो जो टर्म जो मैं कुछ बताना रहेगा वो अभी छूट जाएगा, तो बेटर होगा मैं इन्हें कोरिलेटेड क्वेरी के साथ ही एक्सप्लेन करूं तो ये बेटर होगा, ठीक है। क्योंकि इनका अस्तित्व या कुछ बोलो आप, ठीक है, अस्तित्व टाइप से कुछ भी बोलो, इनका अस्तित्व कोरिलेटेड क्वेरी के साथ है, बिना कोरिलेटेड क्वेरी के इनका कोई अस्तित्व नहीं है। तो ठीक है, तो एग्जिस्ट और नॉट एग्जिस्ट को पढ़ने से पहले हमें कोरिलेटेड क्वेरी को समझना होगा, ठीक है। तो फिलहाल हम सिर्फ ऑल और any operator की बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ all operator का डेफिनेशन अगर पढ़ के समझने की कोशिश करें, ठीक है, तो ऑल और एनी में ज़्यादा कोई अंतर नहीं है, मैंने दोनों के लिए डेफिनेशन लिखा है, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि दोनों को एक साथ ही समझाने की कोशिश करूँ, आप नोट्स के लिए यहाँ स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। तो देखिए all operator क्या होता है, all operator क्या है, एक मल्टी वैल्यूड OPERATOR है। फर्स्ट पॉइंट पे फोकस करें, all operator is a multi valued operator which accepts what multiple value at RHS and single value at LHS along with relational operator, ठीक है। All operator क्या है, एक मल्टी वैल्यू OPERATOR है जो कि मल्टीपल वैल्यू को एक्सेप्ट करता है अपने आरएचएस में और सिंगल वैल्यू को एलएचएस में अलोंग विथ रिलेशनल OPERATOR, ठीक है। आपके लिए ये क्वेश्चन है, ठीक है, जैसे मैंने, अ, बोला कि all operator एक मल्टी वैल्यूड OPERATOR है, ठीक है, एनी भी एक मल्टी वैल्यूड OPERATOR है। क्वेश्चन ये है आपके लिए कि आपने अगर OPERATORS की लेक्चर सीरीज देखी होगी एसक्यूएल में ही, तो आप ये बताओ और कौन सा वो OPERATOR है, वो कौन सा OPERATOR है, ठीक है, जो मल्टी वैल्यूड OPERATOR है, ठीक है। फिर से क्वेश्चन मैं रिपीट कर रहा हूँ, वो कौन सा OPERATOR है जो कि मल्टी वैल्यूड OPERATOR है, आप मुझे वो कमेंट करके बताओ, ठीक है। तो all operator क्या है हमारे यहाँ, तो एक मल्टी वैल्यूड OPERATOR है विच जो क्या करता है, मल्टीपल वैल्यू को अपने आरएचएस में एक्सेप्ट करता है और सिंगल वैल्यू को अपने एलएचएस में with the help of relational operator. हमारे पास रिलेशन, रिलेशनल OPERATOR क्या क्या है, greater than, less than, greater than equal to and less than equal to, ठीक है। With the help of this operator all operator perform performing the task, ठीक है। सिमिलरली any operator भी मल्टी मल्टी वैल्यूड OPERATOR है जो कि मल्टीपल वैल्यू को अपने आरएचएस में एक्सेप्ट करता है और सिंगल वैल्यू को अपने एलएचएस में एक्सेप्ट करता है along with relational operator. But difference क्या है दोनों के बीच में, ऑल और एनी के बीच में डिफरेंस क्या है? all operator क्या करता है, इसके पास कुछ कंडीशंस होते हैं। अगर इसके सारे कंडीशंस, सेकंड पॉइंट में फोकस कीजिए, अगर all operator के सारे कंडीशंस सेटिस्फाई होंगे, ठीक है, तभी जाके वो ट्रू रिटर्न करेगा, मतलब आउटपुट देगा, ट्रू रिटर्न करेगा, ठीक है। और अगर कोई एक भी कंडीशन, ठीक है, कोई एक भी कंडीशन अगर ट्रू नहीं होता है, मींस फॉल्स हो जाता है, तो फाइनल रिजल्ट फॉल्स होगा, ठीक है। फाइनल रिजल्ट क्या होगा, फॉल्स होगा। तो अगर सिंटैक्स की बात करें, सॉरी, ये तो all operator की बात होगी कि ये क्या कहता है, सारे कंडीशन सेटिस्फाई होने चाहिए, जितने भी कंडीशन है वो सारे फुलफिल होने चाहिए। मैंने एक अपने, अगर आपको ये ध्यान होगा, मैंने OPERATORS में एक LECTURE, एक LECTURE सीरीज थी जो कि एक मल्टी वैल्यूड OPERATOR के बारे में मैंने बताया था, ठीक है। मैं वहीं से एग्जाम्पल को लेता हूँ। मैंने एक बच्चे का एग्जाम्पल दिया था, ठीक है, बच्चे का एग्जाम्पल दिया था, ठीक है, दो बच्चे का एग्जाम्पल दिया था, ठीक है। उसमें क्या था कि एक जिद्दी बच्चा है, वो बोलता है मुझे टॉफ़ी दो और चॉकलेट दो तभी जाके मैं पढ़ाई करूंगा, ठीक है। सिमिलरली all operator भी इस जिद्दी बच्चे जैसा है, इसके दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होने चाहिए, मीन्स इसको टॉफ़ी भी चाहिए चॉकलेट भी चाहिए, तब जाके ये पढ़ाई करेगा, ठीक है। अब any operator क्या कहता है, ये थोड़ा नॉर्मल सा बच्चा है, ये बोलता है या तो मुझे टॉफ़ी दे दो या चॉकलेट दे दो, दोनों में से कोई एक दे दो मैं पढ़ाई कर लूँगा, दोनों में से कोई एक, दोनों नहीं, दोनों में से कोई एक, बट इसको दोनों ही चाहिए तभी जाके ये पढ़ाई करेगा, ठीक है। मतलब all operator को क्या, दोनों, दोनों कंडीशन इसको फुलफिल होंगे तभी जाके ये आउटपुट देगा। और any operator क्या है, कोई एक भी कंडीशन अगर इसका फुलफिल हो जाता है यानी सेटिस्फाई हो जाता है तब जाके ये हमें आउटपुट देगा, मीन्स ट्रू रिटर्न करेगा, अदरवाइज फॉल्स रिटर्न करेगा, ठीक है। देख लीजिए, any operator returns true if any one condition is true. Any operator true return करता है अगर इसका कोई एक भी कंडीशन ट्रू हो जाता है, ठीक है। अगर ऑल, तो देखिए थोड़ा any operator का आप डेफिनेशन देख लीजिए, same, same as all operator के जैसा ही है। और any operator is a multi valued operator which accept what multiple value at R H S and single value at L H S along with what relational operator, ठीक है। सिंटैक्स भी दोनों का ज़्यादा अंतर नहीं है, ठीक है। अगर मैं आपको एक साथ दिखाने की कोशिश करूं, हाँ, तो आप देख लो, हाँ, हम्म, सी दिस, मैं इन सबको हटा लेता हूँ, आपको क्लियरली मैं बता देता हूँ, ठीक है। ये देखिए, ये all operator का सिंटैक्स है और ये any operator का सिंटैक्स है। all operator में क्या है, देखिए, column name, expression name, relational operator, यहाँ ऑल में ऑल कीवर्ड और all operator, ठीक है। उसके बाद मल्टीपल वैल्यू। सिमिलरली एनी में सेम थिंग है, column name, expression, relational operator, any operator and multiple value, ठीक है।
अब इसको हम यूज कहाँ पे करते हैं, तो इन्हें हम यूज करते हैं वेयर क्लॉज के साथ। ध्यान रखिएगा वेयर क्लॉज के साथ यूज करते हैं, ध्यान से हम सब क्वेरी को पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो हम इसे कहाँ यूज करेंगे, इसे यूज करेंगे हम इस फॉर्मेट को, इस सिंटैक्स को यूज करेंगे वेयर क्लॉज के साथ। मैं एग्जांपल दूंगा, इसके बाद एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन करेंगे, एक all operator से रिलेटेड, एक any operator से रिलेटेड, तो आपको ये क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए इसे हम यूज करेंगे एनी का सिंटैक्स को और ऑल के सिंटैक्स को किसके साथ, वेयर क्लॉज के साथ। देखिए दोनों के, दोनों का सिंटैक्स लगभग सेम है, बस डिफरेंस कहाँ पर है, ऑल और any operator, just as a keyword का डिफरेंस है, ठीक है। यहाँ पे ऑल है, यहाँ पे एनी है, ठीक है। देखिए मैं एक को समझा रहा हूँ, आपको दूसरा खुद ब खुद समझ में आ जाएगा। कॉलम नेम है, स्लैश करके एक्सप्रेशन है, उसके बाद रिलेशनल OPERATOR जो भी greater than, less than, greater than equal to, less than equal to, उसके बाद ऑल या एनी, यहाँ पे ऑल या एनी, ऑल या what any, मैं लिख देता हूँ ऑल या एनी, ठीक है। अब रिलेट करना है यहाँ पे बस ऑल या एनी। अब देखिए ये क्या बोला गया, ऑल और एनी क्या है, एक मल्टी वैल्यूड OPERATOR है जो कि मल्टीपल वैल्यू को एक्सेप्ट करता है अपने आर एच एस में, बट सिंगल वैल्यू को कहाँ एक्सेप्ट करता है, अपने एल एच एस में। लेकिन सिंगल आप देख रहे होंगे एल एच एस में कॉलम नेम भी है, यहाँ पे भी कॉलम नेम है, यहाँ भी एक्सप्रेशन है, यहाँ पर भी एक्सप्रेशन है। तो यहाँ पे मैंने स्लैश का यूज किया है, मतलब कॉलम नेम और एक्सप्रेशन, कॉलम नेम और expression means what, at a time we use only one thing, what means what, either column name और आइदर एक्सप्रेशन। मतलब जब भी हम क्वेरी को परफॉर्म करेंगे तो हम या तो कॉलम नेम को यूज करेंगे या फिर हम एक्सप्रेशंस को यूज करेंगे along with what, relational operator. उसके बाद हम ऑल या any according to the question हम उसको यूज करेंगे। अब आप इधर देखिए V one, V two, V three up to V N, any में भी V one, V two, V three up to V N. ये है क्या, यही है वैल्यूज। वी वन एक वैल्यू, वी टू एक वैल्यू, वी थ्री एक वैल्यू, वी एन एक वैल्यू, मतलब मल्टीपल वैल्यूज है, एन वैल्यूज मतलब मल्टीपल वैल्यूज। बट ऐसा नहीं है, यहाँ पे एक वैल्यू भी हो सकता है, मीन्स वी वन भी हो सकता है, ठीक है। अगर क्वेरी क्वेश्चंस कुछ उस तरीके से आ जाए तो यहाँ पे एक वैल्यू भी हो सकता है, बट एज अ अगर ये मल्टी वैल्यूड OPERATOR है तो मैं, इसलिए मैंने बताने के लिए आपको मल्टीपल वैल्यू लिया, बट यहाँ पे एक वैल्यू भी हो सकता है। अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाए क्या ऑल या any operator में एक वैल्यू हो सकता है आर एच एस में, यस हो सकता है, why not, ठीक है। नाउ तो यही तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, सिंटैक्स बता दो, ठीक है। रिलेशनल OPERATOR किस, with the help of what, तो हम यूज करेंगे रिलेशनल OPERATOR की मदद से हम ऑल और any operator में क्वेरीज को परफॉर्म करते हैं, ठीक है। अगर एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करें, देखिए हमारे पास एक एग्जाम्पल है, आप इसे 400 को एक्सप्रेशन समझिए और सैलरी को कॉलम, तो दोनों में से कोई एक चीज़ है, ठीक है। तो मान लीजिए अभी सैलरी के वैल्यू 400 है, ठीक है, तो दोनों में से कोई एक भी चीज़ हो सकती है। अब यहाँ पे ग्रेटर देन यानी रिलेशनल OPERATOR को यूज किए हैं, सॉरी गाइस, उसके बाद all OPERATOR को यूज किए हैं। अब इधर मेरे पास चार वैल्यूज है, V one, V two, V three up to V four, V one, V two, V three, V four, चार वैल्यूज हैं, मल्टी, मतलब मल्टीपल वैल्यू, और इधर सिर्फ एक ही है, ठीक है, मतलब एल एच एस में एक वैल्यू, आर एच एस में multi four values, multi valued हो गई। अब ये क्या कह रहा है, इसे हम चेक करेंगे, रिलेट करेंगे, ठीक है। इस देखिए इधर 400 हमने लिया सैलरी की वैल्यू, इस 400 is greater than 100, yes true, it returns true, what true. Is, uh, now in second line is 400 is greater than 200, yes true, it returns true. Is 400 is greater than 300, yes, it returns true. Now is 400, now see this, is four is, is 400 is greater than 400, no, it's not greater than 400, it's equal to 400, so it returns what? It returns false. So we'll we know about all operator, it returns true when all the conditions are satisfied. मतलब इसके all operator, यहाँ पे हमने all को ही ना यूज किया, तो all operator true तभी रिटर्न करेगा जब इसके सारे कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएंगे। लेकिन आप यहाँ पे देखो इसके सिर्फ तीन कंडीशन सेटिस्फाई हो रहे हैं, बट लास्ट वन सेटिस्फाई नहीं हो रहा है, वो फॉल्स हो जा रहा है। तो फाइनल आउटपुट हमें क्या मिलेगा? फाइनल आउटपुट हमें फॉल्स मिलेगा, ठीक है। नाउ तो ये all OPERATOR का केस था। नाउ अगर any OPERATOR की बात करें, सिमिलरली सभी चीज़ें वही हैं, तो अगर आप यहाँ पे देखो, ठीक है, वही एग्जाम्पल है, बस ऑल के जगह पे यहाँ पे एनी है, और अगर सभी से चेक किया जा रहा, इस 400 is greater than 100, yes true, is 400 is greater than 200, yes true, is 400 is greater than 300, yes true. Now is 400 is greater than 400, no, 400 is not greater than 400, then it returns what? It returns false. And we know about any operator, it returns true if any one of the condition is true. So our final output is what? Our final output is true. मतलब any operator में क्या है, कोई एक भी कंडीशन अगर सेटिस्फाई हो जाता है तो उसका फाइनल आउटपुट क्या होगा, वो भी ट्रू रिटर्न होगा। नाउ ये ऑल और any OPERATOR के बारे में एक ओवरव्यू था। अगर आपसे अगर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि ऑल और any OPERATOR किस तरीके का OPERATOR है, तो SUB-QUERY OPERATOR है और मल्टी वैल्यूड OPERATOR है। पहले तो SUB-QUERY OPERATOR और मल्टी वैल्यूड OPERATOR है। अगर फिर पूछा जाए, ठीक है, मल्टी वैल्यूड OPERATOR कहने का मतलब क्या हो गया, तो आप बोल सकते हो कि ये अपने आर एच एस में मल्टीपल वैल्यूज को लेता है और अपने एल एच एस में सिंगल वैल्यू को लेता है, अलोंग विथ वाट, ये भी बताइएगा, अलोंग विथ रिलेशनल OPERATOR। इसको आप मिस मत करना।
ठीक है। नाउ अब हम क्वेरी को करके देखते हैं। तो लेट्स सी दिस, ये हमारे पास क्या है, एक एम्प्लॉय टेबल है, ठीक है। एम्प्लॉय टेबल हमने अभी तक जितने भी क्वेरीज की, ठीक है, यही टेबल पे क्वेरीज की है, यही डेटाज पे क्वेरी की है, ठीक है, और एक डिपार्टमेंट टेबल पे। अगर आपने अभी तक इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड नहीं किया है तो आप लेक्चर वन पे जाके देखो, वहाँ पे सॉफ्टवेयर का लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। और अगर अभी तक मैंने जो ऑल और एनी के बारे में बताया कुछ डाउट है तो ये नीचे आपको दिख रहा होगा हमारा इंस्टा आईडी, आप मुझे जाके वहाँ फॉलो कर लो, अपने क्वेश्चंस अपने क्वेरीज को वहाँ पे मैसेज कर दो डायरेक्ट, ठीक है, मैं रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। तो देखिए ये एम्प्लॉय टेबल है, यहाँ पे देखिए एक जॉब कॉलम है, टोटल एट कॉलम, पहले तो एट कॉलम है, employ number one, employ name two, job three, M G R four, hire date five, salary six, six, commission seven and department number eight, total eight column है। आई होप कि डिपार्टमेंट टेबल, डिपार्टमेंट नंबर आपको दिख रहा होगा, इधर थोड़ा पॉसिबल नहीं था दिख, दिखा पाना, मैं भी दिख रहा होगा, बट अभी इससे हमें मतलब नहीं है, ठीक है। आप इस जॉब वाले कॉलम पे फोकस करो, ठीक है, हमें ऑल और एनी के बारे में क्वेरीज करना है। तो अब आप ये देखो, हम्म, हम कोई एक जॉब को चूज करते हैं, let's suppose choose analyst, okay, यहाँ पे एनालिस्ट है, okay, now we have to choose some another one, now choose clerk, okay, now choose clerk, not analyst, choose clerk, clerk. देखिए यहाँ पे क्लर्क है, यहाँ पे क्लर्क है, यहाँ पे क्लर्क है, यहाँ पे क्लर्क, एनालिस्ट दो ही था इसलिए मैंने एनालिस्ट को लिया नहीं। क्लर्क यहाँ पे चार हैं लगभग, ठीक है, और नहीं क्लर्क चार हैं। तो अब क्वेश्चन ये है, ठीक है, आप क्लर्क को ध्यान से देखें, इनकी सैलरी भी देख लीजिए, one eight hundred, eleven hundred, nine fifty and thirteen hundred, ठीक है। अब क्वेश्चन ये कहता है कि हमें उन एम्प्लॉय के रिकॉर्ड को दिखाओ, ठीक है, उन सभी एम्प्लॉय के रिकॉर्ड को दिखाओ जिनकी सैलरी सभी क्लर्क के सैलरी से ज़्यादा हो। क्वेश्चन वंस अगेन, हमें उन सभी एम्प्लॉय के डिटेल्स को शो करना है जिनकी सैलरी क्लर्क के सैलरी से ज़्यादा हो, ठीक है, क्लर्क के सैलरी से ज़्यादा हो, हमें उन सभी को शो करना है। आगे बढ़ने से पहले ये आप देखिए एक ट्वेल्व फिफ्टी किसकी सैलरी है, ये है सेल्समैन की सैलरी, मतलब एक सेल्समैन की सैलरी नहीं देखनी किसकी, मार्टिन, और एक सेल्समैन है वार्ड, हमें वार्ड की भी सैलरी नहीं देखनी है, और क्लर्क की तो देखनी ही नहीं है क्योंकि क्लर्क के सैलरी से ज़्यादा हो, बस उन्हीं को शो करना है। तो मतलब दो सेल्समैन, एक सेल्समैन की सैलरी फिफ्टीन हंड्रेड है, ठीक है, मतलब थर्टीन हंड्रेड से ज़्यादा ही है। तो अब हमें उन सब की सैलरी देखनी है, ठीक है, जिनकी सैलरी सभी क्लर्क के सैलरी से ज़्यादा हो। और मैंने आपको एग्जांपल में समझा दिया कि मार्टिन को वहाँ नहीं रखना क्योंकि मार्टिन की सैलरी भी कम है सेल्समैन से और वार्ड, सॉरी क्लर्क से, और वार्ड की भी, दोनों कैसे हैं, दोनों सेल्समैन का जॉब करते हैं। चलिए क्वेरीज को परफॉर्म करते हैं।
तो अब आप बताओ हम किस तरीके का क्वेरी यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। क्या हमें क्वेश्चन तो ये बोल रहा है ना कि हमें उन सारे एम्प्लॉय की डिटेल्स को शो करना है जिनकी सैलरी किससे ज़्यादा हो, क्लर्क से ज़्यादा हो। बट क्या हमें क्लर्क की सैलरी पता है? नहीं, हमें क्लर्क की भी सैलरी तो नहीं पता, हमने टेबल पे देख लिया था, छोटा टेबल था, बट लेट्स सपोज टेबल बड़ा है, हमने टेबल को देखा ही नहीं, ठीक है, बट कॉलम नेम हमें बता दिए गए कि ये, ये कॉलम नेम है, ठीक है। तो क्या with the help of column name हम सैलरी को फाइंड आउट कर सकते हैं? यस, फाइंड आउट कर सकते हैं सबकी सैलरी को। हम क्या लिखेंगे, सेलेक्ट सैलरी फ्रॉम एम्प्लॉय, ठीक है, where, where job, okay, job equal to what, C L E R K, clerk. Job क्या है, क्लर्क। देखिए क्लर्क की सैलरी, जो चार सैलरी हमने लिया था वो शो हो रहा है यहाँ पे, वो क्लर्क की सैलरी यहाँ पे हमें शो हो जा रही है, ठीक है। नाउ अब हमें ये तो मिल गया, लेकिन अब हमारे पास क्वेश्चन ये है कि हमें उन एम्प्लॉय के रिकॉर्ड को शो करना है जिनकी सैलरी कितना 800 से ज़्यादा। अब इस, अगर इसे आप देख के क्या समझने की कोशिश कर रहे हो, हमने क्या लिखा था इससे पहले, all operator को देखा था, any operator को देखा था, तो उसमें था ना ऑल था, ठीक है, और इधर चार वैल्यूज थे, V one, V two, V three and V four, ठीक है। तो आप वी वन से देखिए 800 है यहाँ पे, वी टू की वैल्यू क्या है 1100, V three nine fifty and V four क्या है 1300। तो इस तरीके से ये फॉर्म में है। नाउ तो अब हमें कलर की सैलरी पता चल गई। अब ये बोल रहा है सभी कलर से, ठीक है, सभी कलर से, तो पहले हमें इसे सब, सब क्वेरी, अब हमें सब क्वेरी लिखनी पड़ेगी, ठीक है, सभी कलर से जब हमें निकालना हो, ठीक है, तो अब हमें क्या चाहिए, सभी, तो ऑल को यूज कर लेंगे, ऑल ग्रेटर देन, ठीक है, सैलरी। अब किस क्लॉज के साथ यूज करेंगे, वेयर। मे भी आपको ये समझ में ना आ रहा हो तो मैं पहले यहाँ से लिखता हूँ, ठीक है। ये सब क्वेरी का, ये तो इनर क्वेरी हो गई, अब हमें आउटर क्वेरी को लिखना है, क्योंकि आउटर क्वेरी में हमें बोलना क्या है कि सभी एम्प्लॉय की डिटेल्स को शो करना है। तो शो करने के लिए सेलेक्ट स्टार, किस टेबल से, एम्प्लॉय ही टेबल है हमारा, ठीक है। नाउ कंडीशन क्या है, सैलरी क्या होना चाहिए, सैलरी ग्रेटर देन होना चाहिए। अब यहाँ पे आप देखो सैलरी ग्रेटर देन होना चाहिए किससे, सभी, मतलब ऑल, सबको सेलेक्ट करेगा नाउ, ठीक है। अब जब भी लिखो ना तो आप सबको अरेंज करते जाओ तो आपको समझने में इजी होगा। देखिए ये हमें रिटर्न कर दिया, ये हमें चार वैल्यू जो रिटर्न कर दी 800, ठीक है, 800, 1300, 950 और 1100।
यही हमें रिटर्न हो गया है। तो ये इनर क्वेरी हमें ये चार वैल्यू रिटर्न कर दिया, ठीक है। अभी चार वैल्यू को एज अ आर्ग्यूमेंट हम यहाँ पे दे दिए all operator के साथ। अब वो चारों से ये सैलरी कंपेयर करना स्टार्ट करेगा, जिसकी जिसकी सैलरी ज़्यादा होगी वो हमें आउटपुट में मिल जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे all of where clause execute होना स्टार्ट करेगा, और वेयर क्लॉज किस तरीके से एग्जीक्यूट होता है ये मैंने लेक्चर 32 में बहुत ही अच्छे से बताया है, तो मैं अभी उस पर फोकस नहीं करूँगा, ठीक है। ये सारे क्वेश्चंस बनते हैं कि वेयर क्लॉज किस तरीके से एग्जीक्यूट होता है, किस तरीके से काम करता है, ठीक है, कब ट्रू रिटर्न करता है, कब फॉल्स रिटर्न करता है। तो ये आप वेयर क्लॉज वाली वीडियो में लेक्चर 32 में देख सकते हो। तो यहाँ से हमें चार वैल्यू मिल गई इनर क्वेरी से एज अ इनपुट। अब वो इन, इनर क्वेरी का आउटपुट आउटर क्वेरी को एक इनपुट के रूप में दिया गया, ठीक है ना। अब वहाँ पे सैलरी कंपेयर करेगा हर एक चार सैलरी से, चारों सैलरी चारों वैल्यू से, और जो आउटपुट आएगा वो हमें रिजल्ट के रूप में देगा। तो चलिए करके देखते हैं। तो इसको सेव कर लेते हैं ना, एग्जीक्यूट करने की कोशिश करते हैं। ये देखिए सभी सैलरी, अब यहाँ पे कोई पहले तो क्लर्क नहीं है, ठीक है, और वार्ड और मार्टिन है क्या, वो देखिए नहीं, वार्ड और मार्टिन नहीं, क्योंकि उनकी सैलरी एक कलर की सैलरी से कम थी, सब दो एक कलर की सैलरी से कम थी। देखिए बाकी सभी वैल्यूज थर्टीन हंड्रेड से ग्रेटर है, ठीक है। तो इस तरीके से आप जब सभी को इंक्लूड करना हो तो आप all operator को यूज करोगे। जब बोला जाए कि ऑल, ठीक है, होल, तब आप ऑल का all operator को यूज करोगे। नाउ अब हम any operator की बात करते हैं। अब फिर से एक बार हम एम्प्लॉय टेबल को देख लेते हैं, ठीक है, मैं ज़्यादा कुछ नहीं करूँगा। Control X, control save, now see this. हाँ देखिए अब हम सेल्समैन को कंसीडर करते हैं। तो सेल्समैन की सैलरी सबसे ज़्यादा कितना कितना है, एक सिक्सटीन हंड्रेड है, एक twelve fifty, another twelve fifty, fifteen hundred. Okay, now अब हम ये चाहते हैं ना कि हम उन एम्प्लॉय के रिकॉर्ड को देखना चाहते हैं जिनकी सैलरी, जिनकी सैलरी किसी भी एक, किसी भी एक सेल्समैन की सैलरी से ज़्यादा हो, किसी भी एक सेल्समैन की सैलरी से ज़्यादा हो। तो देखिए सेल्समैन की सैलरी कहाँ कहाँ पे है, एक सिक्सटीन हंड्रेड, एक ट्वेल्व फिफ्टी, एक फिफ्टीन हंड्रेड। तो किसी भी एक सेल्समैन से कहने का मतलब टोटल कितने सेल्समैन है, यहाँ दो, यहाँ तीन, चार, वन टू थ्री, चार है। तो किसी भी एक सेल्समैन की सैलरी से ज़्यादा हो, ठीक है। तो सबसे लोवेस्ट कितना है, ट्वेल्व फिफ्टी। तो ट्वेल्व फिफ्टी से जो भी ज़्यादा होगा सबके रिकॉर्ड्स को शो करेगा। चलिए चेक करते हैं। ट्वेल्व फिफ्टी से आई थिंक जो ट्वेल्व फिफ्टी से ज़्यादा होगा सिर्फ उसी के रिकॉर्ड को शो करेगा ये, ये क्वेरी। तो मैं कुछ करता नहीं हूँ, इसके बाद डायरेक्ट इसे पेस्ट कर देता हूँ। अब ऑल की जगह बस मैं एनी को यूज करता हूँ।
एनी क्योंकि बोल रहा है किसी भी एक, किसी भी एक, तो एनी कोई भी एक मतलब वही जिद्दी बच्चा वाला हो गया कि मेरा कोई एक कंडीशन मानो, तो एनी भी वही हो गया ना, कोई एक मान लो तब मैं काम कर दे रहा हूँ। ऑल में क्या था, सभी को, पूरे को, तो सभी कंडीशन को मानना था। एनी बोल रहा है, क्वेश्चन यही बोल रहा है किसी भी एक, किसी भी एक सेल्समैन की सैलरी से ज़्यादा हो, ठीक है, किसी भी एक सेल्समैन की सैलरी से ज़्यादा होना चाहिए। देख लीजिए सारे ट्वेल्व फिफ्टी से बड़े से हैं, देखिए यहाँ थर्टीन हंड्रेड, ट्वेल्व फिफ्टी कोई नहीं है। सेल्स, सेल्समैन भी यहाँ पे इंक्लूड है क्योंकि किसी भी एक सेल्समैन की सैलरी ज़्यादा, तो ये दोनों सेल्समैन की सैलरी भी किसी एक सेल्समैन की सैलरी से तो ज़्यादा है ना, तो वो भी हमें आउटपुट में शो हो गया। तो ये था ऑल और any operator के बारे में। अगर कोई क्वेरी रह गया अभी भी तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो और कमेंट करके पूछ सकते हो। और ये जो नीचे आपको फ्लैश हो रही है हम, अ, क्या इंस्टाग्राम आईडी, आप मुझे वहाँ पे भी पूछ सकते हो जाके। होप कि आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखें। Take care and bye.